मैं यूट्यूब चैनल में अभी हम लोग आये हैं सीप्यू प्लांट में मैं और मनुझ भाई अभी एक पंप में प्रॉब्लम आ रही है तो खुलने जा रहे हैं तो दोस्तो यह पंप है अभी प्रॉब्लम दे रहा है जो की जाम है इसे सबसे पहले हम लोग मर्जंसी लगा लिया लोक फिर सबसे पहले मैं गाड को अटाता हूं दोस्तो बेखिए गुमा के देख रहा है नहीं घूम रहा है पंप है जाम है जोस्तो इसको अब डिकपल करते हैं फिर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है दोस्तों जब तक हम लोग कपलिंग खोल ले हैं तब तक आप चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस करते हैं हम लोग ऐसे ही आपके लिए अच्छी वीडियो लाते रहेंगे तो हमने डिकपल कर लिया है आप पंप को खोलना शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम वाल बंद कर लेते हैं इसका और फ्रेंड छोटा पंप है पीटो वाला पंप है तो इसके लिए इसे डिपरेसराइज करने की ज़रूरत नहीं है तो अब हम केसिंग से खोल के इसके बोल्ट को अलग करते हैं अब लेक भी खोलना होता है तो लेक भी डीला कर लेते हैं इसको अब लेक को अब हमने ढिला कर लिया है तो तो करेंड यारेक केसिंग और लेक खोल लिया हम ने तो पेचकस की मदब से इसको बाहर कर लेते हैं तो देखेंड बाहर आ गया अब पंप को उठाते हैं कि देखिए इसका ये प्रोसेस कंपनी का कम पंप है मॉडल नम्मर देख सकते हैं इसमें सारा स्वोरा अभी ये पंप जाम है इसको डिस्मेंटल करेंगे कि दोस्तों अब पंप को डिस्मेंटल करने चलना है हम लोग ऑईल को पहले से ड्रेन कर चुके हैं जोकि इसमें ऑईल नहीं था अभी इसमें पानी पढ़ गया था जिससे बैरिंग सीज हो गया है इसको खोल लेते हैं दोस्तों कि इंपेलर को खोल लिए कि इंपेलर को खोलने के बाद फिर अम इंपेलर को बार निकाल लेते हैं कि इंपेलर निकाल लिए दोस्तों इसकी चागी निकाल लिए देखिए सेमी ओपन इंपेलर है इसकी चावी इसका चकनट है अब इसको निकालेंगे इस ट्रेपिंग बॉक्स को निकालेंगे इसके कि दोस्तों इसका यह है स्ट्रेपिंग बॉक्स यह स्लीव इसका यह स्लीव है इस्ट्रेपिंग बॉक्स है एक लैंड बूसर है यह गर्वी स्कुरू ढिला कर लेते हैं जिससे कपलिंग निकालने अब हम पम को साप्ट निकालने के लिए इसके बैरिंग बैक कवर को खोलेंगे जो आट का बोल्ट लगा इसमें स्क्राइब बुद अबंड़ जिकालने स्क्राइब भी है स्क्राइब बुद टुँ स्क्राइब बुद पर लेखिए यह देखिए दोस्तों इसमें वोरिंग है जो कि ओयल ना लिके जोने दे फिर ओयल सी लिया लगी हुई है जो इसका नम्मर अगर 20-38-10 है देखिए दोस्तों बेरिंग खराब है कैसे मुमेंट आ रहा है बहुत ज़्यादा है अब इस साइड का खोल लेते हैं प्लेट पुपचा का पुपचर है बलंपर भावस्तों नाम कि अ दूसरी साइड का प्लेट निकाल लिए हैं अब निकालते हैं बैरिंग यो देग दोस्तों बैरिंग है टूट चुका इंड देहिए इसका इनर रेश तूट गाए इसमें बॉल भी नहीं है पूरे तरह से बैरिंग टूट 흥 या देखिए दोस्तों अब हम इसको निकाल लेते हैं बैरिन को इसके लिए पहले चकनट लगाते हैं कि चोट मारके निकाल लेंगे अब बैरिन को निकाल लाएं दोस्तों अब कर लिया है और लेंगे दोस्तों बैरिंग निकल चुका है एक बैरिंग टूट गया है जब JESSICA कर लिया है यह सारा पका है पार्ट तो मैं आपको सारे पार्ट से भाता हुए इसको बोलते है साथ इसमें देखिए यह ठ्रेड कटा हुआ है यहां कीवे है यहां पर आपका स्लीब को चलने के लिए फसने के लिए जगा दिया जाता है यहां रहता है कपलिंग यहां पर रहते हैं दो बैरिंग दोस्तों यह है स्लीब यह स्लीब ऐसे रहता है जो स्लीब इसमें आके फस जाता है और यह है impeller का lock nut जो यहां लगता है फिर इसके पीछे आता है यह gasket जो पीटी अफी का होता है टेपलॉन का फिर दोस्तों यह हमारा bearing back plate होता है यहां पे o-ring होता है कि जिससे oil ना लिके जो यहां मेरा oil seal रहता है जो की हमने निकाल लखा है यह है oil seal फिर दोस्तों यह है कि जो चा यह है आपका semi open impeller यह है इसका gas kit फिर दोस्तों हम बताएं दोस्तों यह bearing plate को tight करने के लिए bolt लगे हुए हैं और यह है इसके washer locking washer जो बोलते हैं दोस्तों और यह है gland booster जो यह gland है gland को इसमें लाकी से tight करते हैं यह है stepping box दोस्तों जो की ऐसा दीखता है और फिर हम pump के बारें बताते हैं तो यह है पूरे तो बोलते हैं body यहां से oil डालते हैं plug फिर यहां से oil level देखते हैं यह है drain plug यह है leg फिर अंदर की बात करें दोस्तों तो यहां पे bearing hodging